दोस्तों कल आपको सिर्फ देखिएगा तीन चीजों पे फोकस करना है, उसके बाद देखते हैं हमारा टेलीग्राम चैनल। और आप अगर लॉस रिकवरी करना चाहते हैं इस तरीके से तो आप फ्री टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लीजिए डिस्क्रिप्शन में। कल चौदह मिनट में बताऊंगा कि मार्केट अप ट्रेंड जाएगा कि मार्केट डाउन ट्रेंड जाएगा। कल आपका फोकस पूरी तरीके से बैंक निफ्टी पे होना चाहिए, पूरी तरीके से, क्योंकि कल का मार्केट ड्राइव करेगा बैंक निफ्टी, क्योंकि आपके पास और कोई कल प्लेयर फॉर्म में आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन ड्राइवर सबसे पहले देखिएगा, ड्राइविंग सीट पे कौन बैठेगा, बैंक निफ्टी। कैसे? तीन चीजें फोकस करनी है बस। और कहीं कहीं गलती से अगर आपको निगेटिव ओपनिंग देखने को मिल गई तो फर्स्ट ग्रीन कैंडल पे आपको क्या करना है ये भी बताऊंगा इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो पहले लाइक कर दीजिए, अगर आप ऐसा एनालिसिस डेली चाहते हैं तो वीडियो के नीचे यस कमेंट करना मत भूलिएगा। Yes comment back to back back to back आने चाहिए कम से कम वन थाउजेंड। तो दोस्तों H D F C bank का ए डी आर जो U S New York stock exchange में क्लोज हुआ है फ्राइडे को, after the analysis, after the result of R I L, after so many देखिएगा development in four to six hours, जब हम लोग का मार्केट क्लोज होता है तीन तीस पर, उसके बाद कई सारे फर्दर डेवलपमेंट होते हैं, जिसमें सबसे बड़ा डेवलपमेंट मैंने आपको बताया था फ्राइडे को शाम को कि आर बी आई ने यहाँ पे बहुत शानदार वर्क किया है। आर बी आई ने शॉर्ट पोजीशन लेके डॉलर में जो पैसा बनाया बारह बिलियन डॉलर का, जिससे हमारा फॉरेक्स है छह सौ बिलियन डॉलर देखिएगा जंप कर चुका है। तो आप देख सकते हैं उसका इंपैक्ट पड़ने के बाद आर I L चीजें सेटअप होने के बाद भी H D F C bank ने जो क्लोजिंग दी है वो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में क्या दी गई है, पॉजिटिव दी है। This is a plus point for tomorrow for the bank Nifty, क्योंकि सबसे ज्यादा बैंक निफ्टी में वेटेज किसका है, H D F C bank. और H D F C bank अगर कल पॉजिटिव खुल रहा है तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती आपके लिए। तो ये बहुत ही बहुत ही ज्यादा काम की अपडेट है। सेकंड आपको वर्क करना है, आपको कोटक महिंद्रा बैंक पे शानदार रिजल्ट आए। अगर ये दो हज़ार का लेवल कल क्रॉस करता है, ग्यारह परसेंट का वेटेज है इसका निफ्टी बैंक में, तो आपको पता है कि ये शॉर्ट कवरिंग में पूरी तरीके से पार्टिसिपेट करेगा। थर्ड आपको पता है कोटक के साथ आई सी आई सी आई बैंक ने भी सारे मार्केट के एक्सपेक्टेशन को, सारी चीजों को साइड में कर दिया है। क्या कर रहा है, सारी चीजों को साइड में कर दिया है, क्योंकि इन्होंने जो रिजल्ट दिए हैं वो मार्केट ने एक्सपेक्ट भी नहीं किए थे, मार्केट को भी बीट कर दिया है। तो ये तीनों प्लेयर आपके देखिएगा कल के टॉप थ्री खिलाड़ी होंगे, दो ओपनिंग करेंगे और एक फर्स्ट स्ट्राइकर एंड पे आएगा। तो आप समझ सकते हैं परेशान आपका मूड करेगा रिलायंस इंडस्ट्री। तो ये निफ्टी को कितने नीचे खोलने में सक्सेसफुल होता है, कितनी नीचे खोलने में सक्सेसफुल होता है, बस इतना ही खेल है।
रिलायंस इंडस्ट्री आफ्टर रिजल्ट का इंपैक्ट जो भी आएगा तो ये कितना नीचे खोलता है निफ्टी को, ये प्लस पॉइंट होगा। और जैसे ही देखेगा फर्स्ट शूटिंग स्टार या फिर देखेगा फर्स्ट हैमर बनता है तो आपको तुरंत देखिएगा निफ्टी पे ट्रेड कर देना है। तो निफ्टी की स्ट्रैटेजी मैं आपको बताने जा रहा हूं। निफ्टी में जो स्ट्रैटेजी है एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है। अगर आपको बिल्कुल निफ्टी कहाँ मिल जाता है, यहाँ मिल जाता है उन्नीस सात सौ के आसपास या फिर उन्नीस छह सौ अस्सी के आसपास। तो मतलब इसमें कुछ सोचना नहीं है आपको, इसमें सोचने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पे अगर देखिएगा ओपनिंग इससे पहले भी मिल जाए, सात सौ बीस पे भी मिल जाए तो भी नहीं सोचिएगा, लेकिन अगर यहाँ पे मिल जा रहा है उन्नीस छः सौ सॉरी सात सौ के आसपास या फिर छह सौ अस्सी के पास, तो ये तो प्लस पॉइंट होगा। पहली अगर आपको पहली देखिएगा यहाँ पे क्या मिल जाती है, हैमर मिल जाती है। हैमर देखिएगा ऐसी ये कैंडल अगर मिल जाती है आपको, पहली हैमर मिल जाती है, एक मिनट के टाइम फ्रेम पे भी मिल जाती है, तब भी आप उस पर ट्रेड कर सकते हो, स्कैल्प कर सकते हो। या फिर आपको देखिएगा बिग बार मिल जाए बहुत अच्छी, तो आप उस पर भी ट्रेड कर सकते हो। ग्रीन बिग बार मिल जाए तब भी आप उस पर ट्रेड कर सकते हो। निफ्टी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होगा, ये बहुत ही अच्छा सपोर्ट है। मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ पीछे चल के, कई बार निफ्टी ने फर्स्ट सेकंड थर्ड और देखिएगा यहाँ पे भी और यहाँ पे भी कई बार यहाँ पे सपोर्ट लिया है, कई बार। तो यहाँ पे सपोर्ट लेके निफ्टी एक देखिएगा थोड़ा सा स्कैल्प और शॉर्ट कवरिंग कर सकता है with the support of I C I C I bank, Kotak Mahindra bank और H D F C bank. तो ये कल का सबसे प्यारा ट्रेड होगा जो आप नौ तीस पे नौ पैंतालीस पे डन कर लेना और फिर उसके बाद आपको क्लोज कर देना। सेकंड चीज निफ्टी बैंक में, निफ्टी बैंक में मेरा बिल्कुल एग्जैक्टली सपोर्ट वहीं पे बना हुआ है forty five eight eight zero. क्या बना है forty five eight eight zero पे। वैसे तो निफ्टी बैंक का मिलना बहुत ही रेयर होगा बट मिल जाता है, तो इसमें इससे अच्छी बात ही नहीं होगी। कल हर्डल पहला बनेगा छियालीस दो सौ अस्सी पे, और अगर इसके ऊपर पंद्रह बीस मिनट मार्केट रुकता है, निफ्टी बैंक रुकता है, तो आप समझ लीजिएगा छियालीस पाँच सौ साठ का लेवल देखने को मिलेगा आपको। छियालीस पाँच सौ साठ जो ऑल टाइम हाई है उसके पास ही हर्डल आपको देखने को मिलेगा, तो उसके बाद ही पूरा नेक्स्ट मूव ड्राइव होगा। तो इन पर्टिकुलर लेवल पे ही कल आपको वर्क करना है, स्कैल्प करना है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। Thank you so much.